Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की उन्नीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल और आइडिया पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल यहाँ पर है एस टी की प्रॉब्लम। इस आर्टिकल में बताया है कि आर बी आई की जो अभी इकोनॉमी से related state of the economy report Tuesday को जो रिलीज हुई है, उस रिपोर्ट में कुछ ऑप्टिमिज्म ज़्यादा देखने को मिला है, प्रैक्टिकल अप्रोच कम देखने को मिली है। तो यहाँ पर एडिटर कुछ केविएट दे रहे हैं, कुछ वार्निंग दे रहे हैं, जानेंगे इस आर्टिकल को लास्ट में, क्योंकि ये मंथली बेसिस पे या फिर एक शॉर्ट टर्म में कुछ अभी जो ट्रेंड चल रहा है इन्फ्लेशन का, ग्रोथ का, उसको लेकर के बताया जा रहा है, तो उसको हम बाद में देखेंगे, राइट। जो हम आर्टिकल्स डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं वो है आपके सामने। फर्स्ट आर्टिकल है नॉर्थ ईस्ट में अभी जो इंस्टेबिलिटी के जो सिनेरियोज निकल के आ रहे हैं, चाहे नागालैंड में देख सकते हो, चाहे आप असम मिजोरम के बीच में कॉन्फ्लिक्ट को देख सकते हो, चाहे मेघालय में देख सकते हो। तो बोला इन चीज़ों को हमें जल्दी भांपने की ज़रूरत है, क्योंकि पिछले एक दो दशकों में लास्ट प्रीवियस वन और टू डिकेड्स में हम देख सकते हैं कि हम वहाँ पर थोड़ी सी पीसफुल पीस जो है वो थोड़ी स्टेबल uh, थोड़ी सी स्टेबिलिटी आने लगी है, राइट। तो उस चीज़ को थोड़ा सा हमें समझने की ज़रूरत है, जानेंगे क्या बताना चाह रहे हैं। साथ में गार्जियन ऑफ the house, इस आर्टिकल में हम देखेंगे कि कैसे हम पार्लियामेंट की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं, नंबर वन। नंबर टू, उसमें जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर पर्टिकुलरली लोकसभा के स्पीकर, उनका रोल हम कैसे एनकरेज कर सकते हैं, एनहेंस कर सकते हैं, जानेंगे। तीसरा आर्टिकल हम जो बात करेंगे वो है the future is female, कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करो या फिर ह्यूमन इंटेलिजेंस की बात करो या फिर कोई भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बेसिस पे काम मशीनें करने वाली हैं, उन मशीनों के अलावा जो बच गया काम, वो काम कौन कर सकता है, बोलो फीमेल, जानेंगे women empowerment point of view से। और फिर लास्ट आर्टिकल जो आज का है वो रहेगा हमारा अंडरस्टैंडिंग तालिबान टू पॉइंट ओ। इस आर्टिकल में एक अलग ओपिनियन मिल रहा है कि तालिबान के सिनेरियो को अभी जो टू पॉइंट ओ शुरू हुआ, वन पॉइंट ओ तो आपको पता है नाइनटीन नाइंटी सिक्स में स्टार्ट हो गया था, टू थाउजेंड वन में ख़त्म, पर अभी जो नया तालिबान का रिजीम शुरू हो रहा है, बोलो उसको समझो तो सही, आप क्यों जल्दबाजी में पहले वाले चश्मे को लगा करके देख रहे हो, चश्मा बदलो, देखेंगे नया चश्मा क्या है। ओके, तो चलिए देखते हैं डिटेल में सभी आर्टिकल्स को। देखो फर्स्ट आर्टिकल है that is north east warning. Independence Day के दिन की अगर हम बात करें तो शिलोंग वाला हमने इशू पहले डिस्कस कर लिया था कि जिस तरीके से मेघालय में अभी एक वायलेंट आउटब्रेक देखने को मिला है, वेंडलिज्म देखने को मिला है, स्टोन पेल्टिंग देखने को मिली है वहाँ पर, ठीक है। इसके पीछे वजह क्या थी कि पहले पुराना एक मिलिटेंट जिसका नाम है क्रिस्टरफील्ड क्रिस्टरफील्ड thank you, उसकी डेथ हो जाती है एक एनकाउंटर में अगस्त तेरह को। उसको फॉलो करते हुए वहाँ के लोगों में एक कह सकते हैं कि नाराज़गी आती है और पुलिस के ऊपर वो लोग फिर पत्थर फेंकना और पुलिस के खिलाफ में नाराज़गी जाहिर करना शुरू करते हैं। रिजल्ट क्या रहता है कि चार डिस्ट्रिक्ट्स में सेवेंटी टू आवर्स मतलब तीन दिन के लिए इंटरनेट बंद होता है।
शिलोंग में कर्फ्यू लगाना पड़ जाता है, मेघालय की कैपिटल में। तो बेसिकली thank you जो था ये individual N H N C H N L C एक इंसर्जेंट ग्रुप जिसको बैन कर दिया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइंटी वन में, जिसकी डिमांड क्या थी कि मेघालय को एक सेपरेट कंट्री के तौर पे बनाया जाए, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से अलग निकाल लिया जाए, ठीक है। पर इस इंडिविजुअल ने अपने आप को सरेंडर कर दिया था दो हज़ार अठारह में कि भाई हाँ, जो मैं मिलिटेंसी की एक्टिविटीज़ है मैं उससे अब दूर हूँ। पर होता क्या है कि पुलिस के द्वारा ये कहा इन्वेस्टिगेशन में या फिर कुछ ऐसी रिपोर्ट्स मिली पुलिस को कि ये अभी भी इन्वॉल्व था इंसर्जेंट एक्टिविटीज़ में। तो सवाल क्या आ जाता है कि एच एन एल सी का एक बार फिर से सरफेस पे आना, फिर से अपनी एक्टिविटीज़ में काम करना शुरू कर देना, और मेघालय में जो अभी रिसेंटली एक ब्लास्ट देखा गया था, लो इंटेंसिटी ब्लास्ट, मतलब छोटा मोटा एक बॉम्ब ब्लास्ट देखा गया था, बोलो उसके पीछे thank you का ही हाथ था। तो एक तो ये सिनेरियो जो मेघालय में निकल करके आ रहा है, जिससे कि वहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट है, कॉर्नाड संगमा का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो अभी बहुत ही बुरे मतलब तरीके से घिर चुका है वहाँ पर। एक तो कोविड के मिसमैनेजमेंट मैनेजमेंट को लेकर के, दूसरा वहाँ पर कोल माइनिंग वो लगातार होती रह रही है, ठीक है। जो रेट होल माइनिंग होती है वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है कि चूहे जिस तरीके से बिल खोद करके अपनी खुदाई का मतलब खोदते हैं ना, तो उसी तरीके से बड़ा पहाड़, बड़े पहाड़ के नीचे छोट नीचे माइनिंग करते करते बहुत गहराई तक चले जाते हैं और फिर वहाँ से कोयला निकाल करके लेके आते हैं वहाँ के गांव के लोग, ठीक है। अब उनके लिए लाइवलीहुड के लिए ऑप्शन कुछ बचता नहीं है। तो रेट होल माइनिंग में क्या होता है कि वो माइन की जो गहराई आप कह सकते हो विड्थ है वो इतनी कम होती है, गहराई तो बहुत होती है, डेप्थ तो बहुत आगे तक वो चले जाते हैं, पर वो विड्थ होती है वो बहुत कम होती है। और कई बार क्या होता है कि ये माइन में इधर पीछे वाला पोर्शन कोलैप्स कर जाता है और अंदर ट्रैप हो जाते हैं बहुत सारे वर्कर माइनर्स और उनकी डेथ हो जाती है। तो एक तो कोल माइनिंग को रोकने में असफल होना, दूसरा कोविड मिसमैनेजमेंट में, और तीसरा अभी ये सेपरेटिस्ट वाली जो एथनिक सेपरेटिज्म का जो आइडिया है वो फिर से रिसर्फेस होना, अपने आप में फिर से सामने आना। तो मेघालय का मुद्दा तो ये हो गया, शिलोंग की तो बात हो गई। अब दूसरी तरफ आप देख सकते हो असम मिजोरम में कल की रिपोर्ट थी जिसमें आप देख सकते हो कि अब भी कल की मतलब प्रीवियस रिपोर्ट तो ये थी जिसमें असम और मिजोरम के बीच में लेकर के बॉर्डर डिस्प्यूट है, तो उसमें फा, मतलब फायर एक्सचेंज हुआ और रिजल्ट ये रहा कि छह पुलिसमैन असम पुलिस के मर जाते हैं, ठीक है। तो एक ये हो गया मिजोरम और असम बॉर्डर के ऊपर अशांति, मतलब पीसफुल कोएग्जिस्टेंस वहाँ पर नहीं हो पा रही है। और फिर बाद में आ जाता है नागालैंड की एंजाइटी। नागालैंड में जो रूलिंग पार्टी है वो बिल्कुल भी अब वहाँ पर पीस प्रोसेस को कंटिन्यू करने में सक्सेसफुल नहीं हो पा रही है। तो उन्होंने क्या किया है, एक पीस डील, जिसमें क्या किया है, एक यूनाइटेड नागालैंड गवर्नमेंट, ठीक है, Nagaland United government N U G करके एक ग्रुप बनाया है जिसमें ऑपोजिशन पार्टी को भी उन्होंने साथ में लिया है, कल ही हमने डिस्कस किया है, जिसमें कि लेजिस्लेचर में अब ऑपोजिशन ही नहीं बचेगा वहां पर। तो ये तीनों चीज़ें किस तरफ सिग्नल दे रही हैं कि नॉर्थ ईस्ट में फिर से एक बार थोड़ी चिंता के बादल मंडराने शुरू हो चुके हैं। गवर्नेंस फेलियर लगातार देखने को मिल रहा है। फॉल्ट लाइंस जिनके चलते पहले भी एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स रहे हैं वो फिर से आउटब्रेक होने के चांसेस बन गए हैं और थोड़े थोड़े बहुत लोकलाइज्ड मैनर में तो होने भी लग गए हैं। पिछले दो दशकों की अगर बात करें, टू डिकेड्स की, तो मोर और लेस पीसफुल बीस साल निकले हैं। पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने जिस तरीके से अभी तक काम किया है, जो भी इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ में सीज फायर एग्रीमेंट साइन करने हो गए, स्टेट गवर्नमेंट्स भी हैं वो भी देखो पीस को कैसे न कैसे कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रही हैं उन रीजन्स में, और साथ में इसी पीसफुल टाइम को करंट गवर्नमेंट ने यूटिलाइज किया डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को स्पीड अप करने के लिए, जिसमें आप रोड कंस्ट्रक्शन की बात कर लो, ब्रिज हो गया, इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया, ये सारी चीज़ें। तो एक आशा की किरण, एक नैरेटिव ऑफ होप वहाँ पर देखने को मिला था कि हाँ जी कुछ अच्छा होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है यहाँ का यहाँ के लोगों के लिए भला करना चाहती है। पर ये जो प्रीवियस दो तीन ये हमने जो वायलेंट आउटब्रेक देखे हैं ना, वो एक बार फिर से क्वेश्चन मार्क खड़ा करते हैं कि ये जो लोकलाइज्ड इवेंट है कहीं एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में या फिर बहुत बड़ा रूप ना ले ले। तो गवर्नमेंट को ज़रूरी क्या है कि रिकॉग्नाइज करें इस पर्टिकुलर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का, जितने भी ये सेवन सिस्टर्स है ना, इनके रीजनल सेंसिटिविटीज़ को समझना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कितनी मल्टी एथनिसिटी रहती है, बहुत ज़्यादा एथनिक ग्रुप रहते हैं। रीजनल इशू को लेकर के भी नॉर्थ ईस्ट वाले जो हैं, जैसे ये आपने अभी देखा ये मेघालय वाला केस, इसमें क्या है कि बोला बाहर के लोग मेघालय में आकर मेघालय के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उसको लेकर के फिर ये चिंता में है। तीसरा फिर पॉलिटिकल रिलेशन कि नॉर्थ ईस्ट अभी तक बहुत ज़्यादा डिस्कनेक्टेड है, अभी तक भी वहाँ पर इतनी मतलब एक होती है ना कि जो मिलिटेंसी है वो ये सोच के आगे चलती है कि हमें सेपरेट होना है इंडिया से अलग से, ठीक है। तो इन चीज़ों को हमें समझना होगा। और एक जो सेगमेंट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी अप्लाई करना चाह रही है वो ये कि एक्सक्लूसिव इवेंट्स वहाँ पे कंडक्ट करना। अब ये जो एक्सक्लूसिव एजेंडा है ना, इसके चलते क्या हो जाता है कि वहाँ के लोगों में और ज़्यादा परेशानी होनी शुरू हो जाती है। जो लोकल्स हैं वो ये सोचने लग जाते हैं कि कहीं हमारी कल्चर, हमारी आइडेंटिटी नहीं सबज्यूम हो जाए, ठीक है। तो इन चीज़ों पर ध्यान देना पड़ेगा। वो बात ठीक है कि पी वी नरसिम्हा राव जी के टाइम पे, नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पे नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करने के लिए लुक ईस्ट पॉलिसी शुरू की गई थी। लुक ईस्ट पॉलिसी में हम साउथ ईस्ट एशिया के साथ में एंगेज करें, ये प्रोविजन था, ठीक है। और वो किसके थ्रू? नॉर्थ ईस्ट इंडिया के थ्रू, ठीक है, और साउथ ईस्ट एशिया के साथ में हमारे एंगेजमेंट हो। तो उसको दो हज़ार चौदह में जैसे ही एन डी ए गवर्नमेंट आती है, ठीक है, तो उन्होंने एक्ट ईस्ट पॉलिसी में कन्वर्ट कर दिया। पर पॉइंट क्या आ जाता है कि आप डेवलपमेंट तो कर रहे हो, डेवलपमेंट के साथ साथ में जो रूलिंग पार्टी है बी जे पी, वहाँ पर इसके डेवलपमेंट के नाम पर वहाँ पर क्या हो गया, इनका इलेक्टोरल जो इलेक्टोरल फुटिंग फुटप्रिंट है, that means कि वहाँ पर बीजेपी की सरकारें चल रही हैं अलग अलग स्टेट्स में। जैसे असम सबसे बड़ा स्टेट है, वहाँ पर आप देख सकते हो, नागालैंड की सरकार आप देखो, वहाँ पर बीजेपी का रोल है, अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी की गवर्नमेंट चल रही है, इधर आप देख सकते हो त्रिपुरा में भी बीजेपी अच्छा खासा अपना दबदबा बनाने में सक्सेसफुल हो पाई है। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई कि वहाँ पर रूलिंग पार्टी की पकड़ बन रही है। पर ये जो एक्सक्लूसिविस्ट एजेंडा है ना, जिसमें वहाँ जिसके चलते नॉर्थ ईस्ट में पॉलिटिक्स है वो पोलराइजेशन की तरफ बढ़ती चली जा रही है कि एक पोल ये हो गया जो कि बीजेपी को फेवर करता है, बाकी सारे अगेंस्ट में चले गए। तो ये चीज़ें बहुत बड़ी एक कह सकते हैं पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का कारण बन सकती है। एक तो ये, दूसरा जो कॉन्स्टिट्यूशन सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और एन आर सी, इन दोनों को जब इंप्लीमेंट करने की बात आई तो इसका रिजल्ट क्या रहा, असम में मास लेवल पे मोबिलाइजेशन देखने को मिला, बहुत ज़्यादा भीड़ ने इस चीज़ का ऑब्जेक्शन किया जो कि पिछले दो दशकों में नहीं देखने को मिला था। तो आप रीजनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखो और वहाँ के लोगों की जो रिक्वायरमेंट है उनकी आइडेंटिटीज़ को आप एम्फेसाइज करो। ऐसा नहीं कि आप एक चीज़, एक आइडेंटिटी उनके ऊपर सुपर इम्पोज करने की कोशिश करो, उनकी जो मल्टी आइडेंटिटी सोसाइटी है, मल्टी एथनिसिटी सोसाइटी है, उसको आप मोनोटोनस बना दो। ठीक है, तो हमें वहाँ पर इंक्लूसिव पॉलिटिक्स पे काम करने की ज़रूरत है, ना कि एक्सक्लूसिव पॉलिटिक्स पे। ठीक है, तो ये वार्निंग है, चाहे असम की बात करो, मिजोरम की बात करो, नागालैंड की बात करो या फिर मेघालय की बात करो, इन वार्निंग्स को हमें अंडरस्टैंड करना है और इन चीज़ों पर ध्यान रख करके सेंसिटिव एरिया को समझना होगा। नहीं तो आपको पता ही है बहुत सारे ऐसे कंट्रीज इंक्लूडिंग चाइना नज़रें गड़ाए बैठे हैं कि कैसे भी करके नॉर्थ ईस्ट को ग्रैब किया जाए, क्योंकि मेन लैंड इंडिया से नॉर्थ ईस्ट का कनेक्शन चिकन नेक से होते हुए निकलता है, जो कि बहुत ही फोर्टी या forty to forty five kilometres का कॉरिडोर है। ठीक है, जो अपने आप में सेंसिटिविटी शो करता है कि हमें नॉर्थ ईस्ट को सोच समझ करके टैकल करना होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है गार्जियन ऑफ the house. देखो इस आर्टिकल को लिखा है अरविंद पी दातार ने। देखो डिस्टर्बिंग सीन्स तो हम जो स्टेट असेंबलीज हैं उनमें बार बार देखते रहते हैं कि ऑपोजिशन पार्टी के जो लोग हैं या फिर ऑपोजिशन पार्टी के लोग हैं वो डिसरप्शन क्रिएट कर रहे हैं, या फिर जो वेल है, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर के जब सामने का जो स्पेस होता है वहाँ पर आकर के पन्ने फाड़े जा रहे हैं, पैम्पलेट्स फेंके जा रहे हैं। ये सिनेरियो देखा और इसी सिनेरियो का रिपीटेशन हुआ अभी जो मानसून सेशन ऑफ पार्लियामेंट गया उसमें। तो बोला पिछले दो दशक की अगर बात करें, टू डिकेड्स की अगर बात की जाए, तो पार्लियामेंट में पैरालिसिस बैक टू बैक होता चला जा रहा है। और इसमें सबसे एक जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है वो ये कि अपोजिशन पार्टीज बड़ा मुखर होकर के आ रही है इस चीज़ के अंदर। ठीक है, और ये एक तरीके से स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के तौर पे कि हाँ जी ये तो कॉमन चीज़ है इंडियन पार्लियामेंट के लिए, ये तो होगा ही, ठीक है, और ऐसा होना ही चाहिए।
तो सवाल ये आ जाता है कि इसी चीज़ को देखें मानसून सेशन को, तो ऐसे में तो विंटर सेशन दो हज़ार इक्कीस का जो आएगा उसमें भी यही डाउट है कि वो भी बिल्कुल वॉश आउट होगा, कोई प्रोडक्टिविटी नहीं आने वाली है। इंडिया की पार्लियामेंट की फंक्शनिंग है लगातार डिक्लाइन होती चली जा रही है, इवन स्टेट असेंबलीज भी कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। और इसके पीछे मेन रीज़न जो है, प्राइमरी रीज़न, वो आप लिख लो, that is the lack of independence and impartiality of the speaker. Speaker जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होते हैं उनकी इंडिपेंडेंस ना होना और इम्पार्शियल वे में उनका काम ना करना। क्योंकि इंडिपेंडेंस क्यों कब होगी, जब वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी से अगर रिजाइन कर देंगे तो वो इंडिपेंडेंटली काम करेंगे ना। इम्पार्शियल का मतलब हो गया कि वो किसी एक पार्टी को फेवर ना करके ये सोचे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को हम कैसे अपहेल्ड करें। तो ये दो प्रिंसिपल्स मिसिंग हैं, इन चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। कॉन्स्टिट्यूशन की अगर बात करें, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमने कौन सा मॉडल अडॉप्ट किया, वेस्टमिंस्टर मॉडल, जिसको हम बोलते हैं पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। वेस्टमिंस्टर लंदन में एक लोकेशन है जहां पर वहां की पार्लियामेंट लोकेटेड है, जिसमें आप देख सकते हो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनको सारी पावर्स, प्रिविलेजेस, इम्यूनिटीज एग्जैक्टली वही प्रोवाइड की गई है जो हाउस ऑफ कॉमन्स को मिली हुई है इंग्लैंड में। ठीक है, लोकसभा में स्पीकर जो है वो यूनाइटेड किंगडम में जो स्पीकर होता है वहाँ के हाउस ऑफ कॉमन का स्पीकर, उसके हिसाब से आप देखो तो उनकी अथॉरिटी मोर और लेस सुप्रीम है। सुप्रीम का मतलब कि हाउस में क्या काम होगा क्या नहीं होगा ये कौन डिसाइड करेगा, ये presiding officer, speaker of Lok Sabha, जैसे कि यूनाइटेड किंगडम की हाउस ऑफ कॉमन्स में वहाँ के स्पीकर डिसाइड करते हैं। तो इतनी सारी पावर्स दी हुई है, तो एक प्राइमरी ड्यूटी बनती है कि नहीं एक स्पीकर की कि एक प्रॉपर कंडक्ट हो हाउस के बिजनेस का, है कि नहीं। साथ में जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज हैं या जो टेक्स्ट बुक हैं वो सीधा सीधा एक ही चीज़ कहती हैं कि कोई भी स्पीकर तब अच्छे से काम कर पाएगा जब वो इंडिपेंडेंट होगा और इम्पार्शियल होगा, मतलब किसी एक पार्टी को फेवर ना करे और किसी का भी उसके ऊपर दबाव ना हो। तो ऐसे में एक स्पीकर जब प्रिजाइड करेगा तो फिर उसके ऊपर दबाव नहीं होगा कि रूलिंग पार्टी का हूं मैं, जैसे अभी जैसे ओम बिरला जी हैं, ठीक है, तो वो बी जे पी से बिलोंग करते हैं, तो वहां पर फिर उनके ऊपर कोई दबाव ना हो। जब हमारे पहले लोकसभा स्पीकर जी we Mavalankar जी ने अपना पद संभाला था, ठीक है, जब उन्होंने आ, आ, मतलब when he took over the seat, तो उस टाइम पे उन्होंने ये कहा था कि जो इलेक्टेड इंडिविजुअल है जब वो स्पीकर बन जाता है तो वो पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ जाता है, ठीक है। इसके अलावा वो सारे मेंबर्स जितने भी हैं लोकसभा के उन सभी मेंबर्स से बिलोंग करता है, ऐसा नहीं कि एक एक पर्टिकुलर पार्टी से बिलोंग करे, क्योंकि अब वो क्या एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे बैठ चुका है, ठीक है। इसके अलावा अगर वो पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ गया तब जाकर के फिर वो एक इवनली जस्टिस या जस्ट मैनर में काम कर पाएगा। पंडित नेहरू जी जो हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने भी यही कहा था, स्पीकर जो है ना वो हमारे देश की फ्रीडम और लिबर्टी का एक साइन है, एक सिंबल है कि जिस तरीके से हम हमारे देश को लिबरल या लिबर्टी के साथ में मतलब स्वतंत्र बना करके आगे बढ़ रहे हैं, बोले एग्जैक्टली वो चीज़ का साइन ही एक स्पीकर है लोकसभा का, जो कि हर किसी को बोलने का मौका देता है, चाहे एक पॉलिटिकल पार्टी जिसका केवल एक ही एम पी लोकसभा में जीत करके पहुंचा है तो बोलो उसको भी उतना ही राइट मिलता है बोलने का जितना कि एक बड़ी से बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को मिले। इसके अलावा एम एन कोल और एस एल सकदेर, इनके द्वारा एक बुक लिखी, उन्होंने उनमें उसमें भी ये कहा था कि जो स्पीकर है, मतलब उनकी बुक है procedure of the parliament, practice and procedure of the parliament, उसमें ये कहा था कि जो पार्ट प्रिजाइडिंग ऑफिसर स्पीकर है उसकी कॉन्शियंस और वो हाउस का गार्जियन है। कॉन्शियंस का मतलब हो गया कि स्पीकर का विवेक बहुत इंपॉर्टेंट है और वो हाउस का गार्जियन है। जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का गार्जियन हम किसको बोलते हैं? सुप्रीम कोर्ट को। तो सुप्रीम कोर्ट इंडिपेंडेंट है तभी तो वो गार्जियनशिप अपनी प्रॉपर कर पाता है, नहीं तो पार्लियामेंट में या फिर ये जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, गवर्नमेंट जो होती है, वो अपने मन में आए वैसे कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंड कर, कर पाएंगी। तो वो इंडिपेंडेंसी है तभी तो गार्जियन अच्छे से बन पाए। तो वही चीज़ इंश्योर होनी ज़रूरी है कि एक स्पीकर जो है वो एक आउटस्टैंडिंग एबिलिटी रखे, इम्पार्शियलिटी रखे, तो वो चीज़ें इंश्योर करना ज़रूरी होती है। देखो इसमें सीधी सी बात क्या गई कि लोकसभा के स्पीकर को एक कलेक्टिव वॉइस के तौर पे काम करने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं कि जो रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी जिसके लोकसभा स्पीकर इलेक्ट होते हैं, अपॉइंट किया जाता है उसी पार्टी से, तो उसी की बात कही जाए, वहाँ पर इम्पार्शियलिटी आनी बहुत ज़रूरी है। स्पीकर की ड्यूटी है हमेशा, कोई भी फंक्शन हो रहा है अगर लोकसभा में तो डिसाइड कौन करता है, किस मुद्दे को डिस्कशन के लिए लेना है, किसको नहीं लेना, ये डिसाइड कौन करता है? Speaker of Lok Sabha. तो ऐसे में इनकी सोल डिस्क्रिशन है, केवल इनका मन है, इनका जो इनकी जो मन मतलब इनका जो प्रिंसिपल्स है, कॉन्शियंस है या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, उनके बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि इस मुद्दे पे डिस्कशन होना चाहिए, इस पे नहीं होना चाहिए। तो चाहे वो एडजॉर्नमेंट मोशन हो या फिर कॉलिंग अटेंशन नोटिस हो, ये सारी चीज़ें कौन डिसाइड करता है? Speaker of Lok Sabha. Adjournment motion का मतलब तो हो गया कि कोई भी मान लो कि एक अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर आ गया, तो उस पर कोई भी लोकसभा का जो मेंबर मेंबर है वो अगर मिनिस्टर पूरे हाउस का अटेंशन लेना चाहे तो एडजॉर्नमेंट मोशन लेकर के आएगा, जो भी वर्किंग चल रही है उसको रोको, पहले ये बहुत पब्लिक इंपॉर्टेंस का एक मैटर है, इसको सुनो आप और इस पर ध्यान दो।
एक कॉलिंग अटेंशन की बात करें तो इसमें क्या होता है कि कोई भी ऑपोजिशन का एम पी या कोई भी एम पी खड़ा होकर के और मिनिस्टर जो भी होता है ना पर्टिकुलर एक सेगमेंट से एसोसिएट, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है या फिर आप देख सकते हो फाइनेंस मिनिस्टर है, इनसे सीधा कोई भी अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का कोई मुद्दा है उसके ऊपर अटेंशन चाहता हो तो एडजॉर्नमेंट मोशन में तो आप किसका अटेंशन चाहते हो, पूरे हाउस का, और कॉलिंग अटेंशन नोटिस के अंदर आप अटेंशन किसका चाहते हो, मिनिस्टर का। एक तो ये। दूसरा जो ये एडजॉर्नमेंट मोशन है ये केवल लोकसभा में आ सकता है, ध्यान रखें, ओनली इन लोकसभा। और दूसरी तरफ कॉलिंग अटेंशन नोटिस जो है ये आपके राज्यसभा और लोकसभा दोनों में आ सकता है। तो बोले ये जब टेबल पे आए तो ये चीज आगे बढ़ेगी कि या रुक जाएगी, ये डिसाइड कौन करेगा, Presiding officer, speaker of Lok Sabha. तो इन चीज़ों पर ध्यान देना हमें ज़रूरी है कि किस तरीके से स्पीकर ऑफ लोकसभा को कितना पावरफुल एंटिटी बना करके रखा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। और यही चीज़ मावलंकर जी ने ध्यान में रखा कि हमारे कंट्री को अगर हम इफेक्टिवली और प्रोग्रेसिवली कंडक्ट कराना चाहते हैं तो स्पीकर ऑफ लोकसभा को हमें स्ट्रेंथन या फिर एम्पावर होने की ज़रूरत है, इम्पार्शियल होने की ज़रूरत है, इंडिपेंडेंट मैनर में काम करने की ज़रूरत है। साथ में हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी की बात करते हैं हम, ठीक है। तो पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी इसलिए ही तो बोली जाती है ना कि उसमें जो लोअर हाउस है जिसको हम लोकसभा बोलते हैं, हाउस ऑफ पीपल बोलते हैं, तो उसमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से आर्टिकल पचहत्तर क्लॉज थ्री में क्या लिखा हुआ है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगी किसके लिए, हाउस ऑफ पीपल जिसको हम लोकसभा बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर कोई भी एग्जीक्यूटिव कोई भी कदम उठाता है तो उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए ही तो लोकसभा है ना, इसी को तो हम पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी बोलते हैं। तो यह आर्टिकल पचहत्तर क्लॉज थ्री जो है इसमें अकाउंटेबिलिटी का मतलब हो गया कि लोकसभा बहुत ज़्यादा पावरफुल है हमारे यहाँ पर, तो उस लोकसभा का जो गार्जियन है वही अगर इंडिपेंडेंट है या इम्पार्शियल नहीं होगा तो कैसे आप फंक्शनिंग प्रॉपर करा पाओगे। तो ये बार बार एविडेंसेस दिए जा रहे हैं राइटर के द्वारा। आगे चलते हैं, फिर आगे राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि हमारे पास में इतने सारे जजमेंट पड़े हैं सुप्रीम कोर्ट के जिसमें एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के केसेस पहुंचे हुए हैं जुडिशरी में। अब anti defection law schedule ten of Indian constitution, इसमें क्या है कि कोई भी इंडिविजुअल या फिर कोई भी ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स वो अगर शिफ्ट करता है अपनी पॉलिटिकल पार्टी से दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ, ठीक है, चुनाव तो जीत के आ गए x Y Z political party के चिन्ह से, और अब वो जीतने के बाद में बोलते हैं कि भाई सरकार तो एक्स वाई जेड नहीं ए बी सी पार्टी बना रही है, तो उन्होंने शिफ्ट करने की सोची। तो इस चीज़ को डिस्करेज करने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया था। अब उस एंटी डिफेक्शन लॉ के आने के बावजूद अभी तक भी जो इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन है इस लॉ का वो इंश्योर नहीं हो पा रहा है। वजह कि इस लॉ को इंप्लीमेंट करने में जो मेन रोल प्ले करते हैं वो होते हैं स्पीकर। अब स्पीकर चाहे वो लोकसभा के हों या फिर स्पीकर वो स्टेट लेजिस्लेचर के हों, तो ऐसे दोनों सिचुएशन के अंदर आप देखो कि जब स्पीकर इंडिपेंडेंट इंपार्शियल नहीं होगा तो कैसे एंटी डिफेक्शन लॉ को प्रॉपरली इंप्लीमेंट करेगा? क्योंकि अगर स्पीकर जो है वो रूलिंग पार्टी के फेवर का होगा, रूलिंग पार्टी का ही तो इंडिविजुअल होता है वो, ठीक है, तो वो बंदा क्यों चाहेगा कि रूलिंग पार्टी को अगर कोई भी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के एम पी या एम एल ए जाकर के ज्वाइन कर रहे हैं और उनको फिर वो डिफेक्ट कर दे, उनकी मेंबरशिप खत्म कर दे। तो ये चीज़ हमें इंश्योर करनी ज़रूरी है। इसके लिए क्या हो गया, इंडिपेंडेंट इंपार्शियल स्पीकर्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो बहुत दशकों से पेंडिंग पड़े हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रोविजंस हैं, डिग्निटी ऑफ हाउस है, उसको मेंटेन अगर हमें करनी है तो देखो सीधी सी बात है कि जैसे ही स्पीकर का अपॉइंटमेंट किसी का भी इंडिविजुअल का हो जाए ना, कोई रूलिंग पार्टी है, जैसे अभी बी जे पी है रूलिंग पार्टी कहाँ पर, सेंट्रल गवर्नमेंट में, या आपकी बात कर लो आम आदमी पार्टी, ये रूलिंग पार्टी कहाँ पर है, दिल्ली में। तो यहाँ पर जैसे ही आपने अपना एक कैंडिडेट उठाया इलेक्टेड मेंबर्स में से और बना दिया स्पीकर, तो वो आपसे रिजाइन कर दे कि अब मेरा इस पॉलिटिकल पार्टी से जब तक मैं स्पीकर हूं तब तक कोई लेन देन नहीं होगा। ये जो कंडक्ट है ना, ये इंग्लैंड में यूज़ होता है, ठीक है, यू के की पार्लियामेंट में काम आता है, वेस्टमिंस्टर जहां पर है, ठीक है। तो बोलो वही चीज़ हम यहाँ पर हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में हमारे यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे क्या होगा, वो इम्पार्शियल और इंडिपेंडेंट मैनर में काम कर पाएंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, ना कि रूलिंग पार्टी को राजी करना, समझ गए। इसके अलावा जो डिसरप्शन है पार्लियामेंट में, इसके पीछे वजह क्या है, क्योंकि ओपोजिशन पार्टी के जो लीडर्स हैं, ओपोजिशन पार्टी के जो लोग हैं, उन लोगों को बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता, और उसके बाद में आपको पता है वो डिसरप्शन करते रहते हैं, और बैक टू बैक फिर जो मेजोरिटी जिस सरकार गवर्नमेंट के पास में है वो फिर बिना पूछे, बिना ताछे, बिना कोई डिस्कशन, बिना कोई डिबेट के बिल्स पारित कर देती है। अब आप देखो कि जो मानसून सेशन था, इसमें एक भी बिल है ना, कितने ही इंपॉर्टेंट बिल पारित हुए हम देख चुके हैं बैक टू बैक, उनमें से एक भी ऐसा बिल नहीं है जिसको सेलेक्ट कमेटी के पास में भेजा गया हो। अब आप बताओ कि डेमोक्रेसी का सबसे बड़ी पंचायत क्या है, पार्लियामेंट। अब पार्लियामेंट में जब डिबेट डिस्कशन ही नहीं होगा तो फिर क्या फिर अच्छे अच्छे कानून बनेंगे? फिर वो कानून जो होंगे वो एक तरीके से डेलिटेरियस कंडीशन वाले होंगे, डेलिटेरियस मतलब हार्मफुल कानून बना दिए जाएंगे। और ये कोर्ट किसने दिया है कि अगर बिना डिबेट डिस्कशन के कोई भी लॉ बन रहा है तो वो हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है। जैसे कि अभी देख लो फार्म लॉज की बात करो, अगर इस पर डिबेट अच्छे से होता तो अपोजिशन पार्टीज अपने आप ही क्या होती, कॉन्फिडेंस में रहती, और वो फिर जो फार्मर्स का जो एजिटेशन है उसको हवा नहीं देने देती। तो ऐसे में ये फार्म लॉज अपने आप इंप्लीमेंट होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर एग्रीकल्चर में रिफॉर्म्स आए हैं, आने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पिछले तीस साल हो गए हैं जब से हमने एल पी जी पॉलिसी अडॉप्ट की है, तब से अब तक फार्मिंग में, एग्रीकल्चर में कोई चेंजेस नहीं ले गए। पर वही बात है कि पार्लियामेंट के जो अपोजिशन पार्टी के जो मेंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, क्योंकि उनको सुना ही नहीं जा रहा, उनको बोलने का मौका ही नहीं मिल रहा, ना डिबेट हो रहा है ना डेलिब्रेशन हो रहा है। तो फिर बचता क्या है कि पार्लियामेंट, जिसके लिए हम बोलते हैं विजडम ऑफ पार्लियामेंट, कि वो अपनी पूरे कॉन्शियंस के साथ हमें अपनी बात को रखेंगे और फिर बाद में आप देखो कि कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल लॉज, लेजिस्लेशंस बिना कोई पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के चेक एंड बैलेंसेस के पास हो जाते हैं और फिर वो बिल्स को कानून बना दिया जाता है और इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया जाता है। बोले ये चीज़ जो होती है ना, ये हार्मफुल है हमारे लिए। और इसी चीज़ को लेकर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने क्या कहा, तो ऐसे में इसका इस तरीके के कानून का डेलिटेरियस इफेक्ट आता है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल वो साबित हो जाते हैं, चाहे वो कोई भी बिल हो फिर वो, ठीक है। इसके अलावा आप देखो यहाँ पर इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं कि एग्जीक्यूटिव की पावर लगातार बढ़ती चली जाती है, ब्यूरोक्रेसी लगातार अपनी कमांड बनाती चली जाती है। अब ब्यूरोक्रेसी अगर हो गई तो फिर वो रेड टेपिज्म का जो मुद्दा था वो तो फिर बाद में आपने कहाँ ख़त्म किया, कहाँ पर आपने एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन को कंडक्ट होने दिया। इस चीज़ को हमें करेक्ट करना ज़रूरी है। नाइनटीन फिफ्टी वन में नौ जजेस की बेंच ने, सुप्रीम कोर्ट की नौ जजेस की बेंच, जो दिल्ली लॉ केस था उसमें रिवीजन हो रहा था, उससे संबंधित जब स्टेटमेंट दिए तो ये कहा था कि जो लेजिस्लेटिव फंक्शन है उसको आप डेलीगेट मत करो ब्यूरोक्रेसी को। डेलीगेशन का मतलब ये हो गया कि लेजिस्लेचर जो है वो ज़्यादा बातचीत ना करके किसी भी कानून पे और उसको हैंडओवर कर दे कि हाँ जी एग्जीक्यूटिव अपने हिसाब से इन रूल्स को, इन लॉज को बना लो। तो इसमें फिर लेजिस्लेचर का काम क्या रह गया ये बताओ। तो इसको बोलते हैं डेलीगेट करना, कि आप हैंडओवर कर रहे हो अपनी अथॉरिटी दूसरे किसी इंडिविजुअल को या दूसरे किसी ग्रुप को दे रहे हो। तो इसमें तो फिर ब्यूरोक्रेट्स हैं वो अपने हिसाब से कानून को इंप्लीमेंट कराएंगे, कानून को बनाएंगे, तो वो तो फिर लॉ मेकिंग प्रोसेस जो लेजिस्लेचर का है वो खत्म हो गया। जहां पर हम पावर सेपरेशन की बात करते हैं आर्टिकल पचास ऑफ डी पी एस पी, जिसमें सीधा ये कहा हुआ है कि डेमोक्रेसी के तीन पिलर होते हैं, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, उनके बीच में सेपरेशन होना चाहिए पावर का और चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर लेजिस्लेचर ने जब अपना पावर और अपनी जो ड्यूटी है वही एग्जीक्यूटिव को डेलीगेट कर दी, तो फिर बाद में एग्जीक्यूटिव को अकाउंटेबल कौन साबित करेगा? वही बात फिर लोकसभा फेल हो गया यहाँ पर। तो, तो इसी चीज़ को करेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। आज कानून लाए जा रहे हैं, जैसे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लॉ लाए गए हैं एथिक्स वाले, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स के लिए जो कानून लाए गए हैं, बोले ये रूल्स पार्लियामेंट्री लॉज के बेसिस पे आने चाहिए थे, जबकि ये बनाए किसने हैं रूल्स? एग्जीक्यूटिव ने, इनके ऊपर कोई बात ही नहीं हुई। और फिर बाद में लिटिगेशन पे लिटिगेशन, कभी दिल्ली हाई कोर्ट में लिटिगेशन लग रही है तो कभी आपको पता है सुप्रीम कोर्ट में लग रही है। और जो ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स हैं, इसमें जो सेक्शन नौ है, नाइन है, उसको तो वैसे ही एक हाई कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया कि बोले ये तो बिल्कुल ही एक तरीके से freedom of speech and expression article nineteen clause one उसको बिल्कुल ही ख़त्म करती है। तो बोले ये तो बिल्कुल अल्ट्रा वायरस है, ये तो बिल्कुल फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट में जा रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को हार्म कर रही है। तो आप एक चीज़ बताओ, सेपरेशन ऑफ पावर तो बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, आप उसको क्यों नहीं रेलेवेंट रख रहे हो?
क्यों लगातार डेमोक्रेसी को वीक करने में लगे हुए हो? आ एक लेजिस्लेचर में जब एक कोई भी मतलब देखो सीधी सी बात है कि स्पीकर अगर अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन को समझे तो उसके लिए उसकी इम्पार्शियल और इंडिपेंडेंट होनी बहुत ज़रूरी है। जैसे कि नाइनटीन सिक्सटी सेवन में जब एन संजीवा रेड्डी, ठीक है, नीलम संजीवा रेड्डी, जब वो स्पीकर बनते हैं लोकसभा के, तो उन्होंने रिज़ाइन कर दिया था अपनी पार्टी से कि बोला अब मैं एक इंडिपेंडेंट मैनर में काम करना चाहता हूँ। तो प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? देखो हर एक रूलिंग पार्टी जो है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करे, चाहे वो स्टेट में हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट में हो, कि कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशंस को इम्प्लीमेंट करना, ना कि अपनी इच्छाओं को। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन बाइनरी है, या तो देखो स्टेट या पार्लियामेंट लेजिस्लेचर को एक टर्मिनल डिक्लाइन की तरफ ले जाओ, बर्बाद कर दो इनको, एकदम ख़त्म कर दो, या फिर स्पीकर को इंडिपेंडेंट बना दो जिससे कि वो लेजिस्लेचर की फंक्शनिंग को कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शन कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस के ऊपर परफॉर्म करवा सके, जिससे कि पब्लिक इंपॉर्टेंस के जो लॉज हैं उनके ऊपर बातचीत हो, डेलिब्रेशन हो और सही फंक्शन हो डेमोक्रेसी का। ठीक है, तो ये चीज़ बहुत ही अच्छा आर्टिकल था, इसलिए डिटेल में देखा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the the future is female. इस आर्टिकल को लिखा है देखो नाव्या नवेली नंदा और सम्यक चक्रवर्ती ने। देखो अड़तालीस परसेंट पॉपुलेशन जो है हमारे देश की वो है विमेन, कोई डाउट नहीं है इसमें। दूसरी तरफ इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ की अगर बात करें तो इसमें एक एक्टिव ड्राइवर के तौर पे इनका रोल बनता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर ह्यूमन इंटेलिजेंस, इनकी जब भी बात आए ना तो बोला कि यहाँ पर चाहिए इमोशनल इंटेलिजेंस लोगों की ज़रूरत है, और ये चीज़ रिकॉग्नाइज बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने भी की है। और साथ में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अभी एक रिपोर्ट आई है जिसमें ये कहा है कि जो स्किल की रिक्वायरमेंट हमें ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रिक्वायरमेंट हो, जिसमें कि emotional intelligence, creative problem solving और क्रिटिकल थिंकिंग और स्टोरी टेलिंग, इस तरीके की सिचुएशन में हम मतलब एक तरीके की जो एक रियल टाइम जो सिचुएशन बनती है अचानक से कि इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन हो, और जहां पर इमोशनल इंटेलिजेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो बोला वहां पर इंडियन वुमेन जितना अच्छा रोल कौन प्ले कर सकता है। आज देखो हमारी माँ, मदर, सिस्टर, वाइफ्स, वो किस तरीके से इमोशनली हमारे फैमिली को एक बॉन्डिंग में रखती है, प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करती है। बोले इस तरीके की एबिलिटीज़ तो हमारे, इस तरीके की प्रोफिशिएंसी तो हमारे वुमेन में ऑलरेडी है, वुमेन्स में ऑलरेडी है, क्यों ना आप उनको इस चीज़ का यूज़ करने के लिए एक्सप्लोर करवाओ। अभी तक हम क्या बोलते हैं कि औरतें जो हैं वो इमोशनल होती हैं, तो उसको उसकी वीकनेस मानी जाती है। बोले वीकनेस नहीं है, आज के टाइम पे वो स्ट्रेंथ है जो डिमांड की जा रही है, जो हम कह सकते हैं industrial revolution four point O, इसमें जो रिक्वायरमेंट है बोलो उन उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में ऑलरेडी महारत हासिल है हमारे यहाँ पर जो होम मेकर्स हैं, हमारी मदर्स हैं, हमारी सिस्टर्स हैं। तो आप डेली बेसिस पे देखो ना वो कितने एक्सपर्टाइज और कितनी स्मूथली उस चीज़ को कंडक्ट करती हैं।
दूसरी तरफ आप यूथ की बात करो इंडिया में जनरल जनरली है ना, तो हमारे एजुकेशन सिस्टम में हम ट्रेन करते हैं, ट्रेनिंग किस चीज़ के लिए? टेक्नोलॉजी में स्किल प्रोवाइड करने के लिए, एकेडमिक नॉलेज प्रोवाइड करने के लिए। पर जो लार्ज कंपनी, जब बड़ी से बड़ी कंपनियों में आज अगर ऊंची से ऊंची पोस्ट पे आप देखोगे ना, तो शुरुआत में जब एंट्री होती है ना, जब एंट्री होती है तब तक तो देखो डिग्रियों को देखा जाता है कि हाँ जी आपके पास में मिनिमम क्वालिफिकेशन है कि नहीं अपीयर होने के लिए। और एक बार आप एक्सपीरियंस लेना शुरू कर दो, फिर आपकी डिग्री के बारे में कोई बात ही नहीं करेगा। केवल और केवल देखेंगे तो क्या, स्मार्ट जर्नलिस्ट, कि कौन है जो समझदारी से डिसीजन ले सके। तो यहाँ पर दो ब्रॉड रियलिटीज़ निकल के आ रही है और उन्हीं दोनों ब्रॉड रियलिटीज़ को रिकॉग्नाइज करने के बाद में हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। जिसमें नंबर वन क्या है कि वुमेन को हम लोअर इनकम कम्युनिटी के तौर पे कंसिडर करते हैं, उनको लो पे पे स्केल के ऊपर जॉब प्रोवाइड करते हैं। तो इस विजन को हमें थोड़ा सा और उनकी एस्पिरेशन को हमें थोड़ा सा ब्रॉडन्ड करने की ज़रूरत है। उनकी कैपेबिलिटीज़ को हम लिमिटेड ना समझें, क्योंकि इमोशनल इंटेलिजेंस की अगर बात करें तो वुमेन जितना, इंडियन वुमेन जितना कोई हो सकता है बहुत मुश्किल। क्रिएटिविटी आप देखो किस तरीके से खाना हो या नहीं हो किचन में, किस तरीके से वो प्रोड्यूस कर देती हैं कि इस ये लो आपके लिए रेडी है सब कुछ डिशेस, सेकंडों के अंदर डिसीजन और इम्प्लीमेंट, राइट। तो बोला एक तो आप अपने पर्सपेक्टिव को ब्रॉडन करो, लो स्केल के ऊपर उनको मत आंको। नंबर टू, वुमेन जो है वो अकोमोडेटेड, मतलब आप देख सकते हो उनको अकोमोडेट आप करके रखते हो कुछ प्रोजेक्ट के ऊपर, क्या कि भाई पेपर वर्क में दिखा दिया, पेपर वर्क में किस लिए कि हाँ हमारे यहाँ पर जेंडर इक्वालिटी को हम प्रमोट करते हैं, तो वुमेन पार्टिसिपेशन इन जॉब्स ये आप केवल पेपर पे दिखाना चाहते हो। लीडरशिप की जब बात आती है ना, चाहे वो स्मॉल एंड माई ये जो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज होते हैं, बोला वहाँ पर भी लीडरशिप के तौर के ऊपर काम नहीं मिलता उनको। तो एक तो लीडरशिप उनकी इंश्योर करनी ज़रूरी है। साथ में अगर इन एस एम ईज़ में देखें तो ज़्यादातर जो क्रिएटिविटी का काम है वो कौन करता है, वुमेन एम्प्लॉय एम्प्लॉयज़। तो ये दो चीज़ें करनी ज़रूरी है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली है, ओके। फिर बताया जाता है कि ज़रूरत किस चीज़ की है। अच्छा, अब ये चीज़ें की कैसे जा सकती है, इसमें मल्टी स्टेक होल्डर अप्रोच की ज़रूरत है, जिससे कि आप जेंडर जे, मतलब जेंडर के बेसिस पे या कॉलेज के टाइप पे या इनकम बैकग्राउंड के बेसिस पे अगर किसी को रिक्रूट करते हो तो उसको थोड़ा करेक्ट करो। करेक्शन कैसे कि मान लो आज आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हो, मशीन लर्निंग की बात करते हो, फाइनेंशियल एनालिस्ट की बात करते हो, एक्सपर्ट्स हो, कॉपीराइटर्स हो, प्रोडक्ट मैनेजर हो, एंटरप्रेन्योर हो या फिर किसी भी कंपनी का सी ई ओ हो, वहाँ पर अगर आप वुमेन को डिप्लॉय करोगे तो क्या रिजल्ट आपको पुअर मिलेंगे? क्योंकि आज के टाइम पे जो सिचुएशंस है वहाँ पर इमोशंस की ज़रूरत है। केवल स्ट्रिक्टली वो कहते हैं ना थंब रूल अप्लाई करने का ज़माना नहीं रह गया है। अब आपको वहाँ पर सिचुएशन को परसीव करना होता है, समझना होता है, और वहाँ पर इंडियन वुमेन बहुत अच्छे से परफॉर्म करेगी।
अनएम्प्लॉयबिलिटी की अगर बात करें तो उसके पीछे दो तीन वजह रहती है। एक तो क्या यही फैक्टर रहता है, जेंडर हो गया या फिर कॉलेज कि हाँ भाई आप आई I T से पास आउट हो या फिर कोई स्टेट इंजीनियरिंग कॉलेज से पास आउट हो, तो उन चीज़ों का फ़र्क सीधा देखा जाता है। पर आप देखो ना एक बार कैपेबिलिटीज़ तो चेक करो इंडिविजुअल के अंदर, राइट। इसके अलावा अनएम्प्लॉयबिलिटी का असर क्या देखने को मिलता है, सोशियो इकोनॉमिक और ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस। समाज के अंदर औरतों का जो स्टेटस है वो डाउन, और दूसरी दूसरी चीज़ ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस, बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स का वायलेशन। तो ऐसे में इनइक्वालिटीज़ को हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है, क्वालिटी एक्सपोजर देने की ज़रूरत है, चाहे वो यूथ हो चाहे वुमेन हो, ठीक है। साथ में जो इंस्टीट्यूशन, एलिट इंस्टीट्यूशंस हैं, जहाँ पर बहुत सारा पैसा दे करके जिनका नाम चलता है देश में, वहाँ के लोगों को या फिर जो लोग भी प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड, मतलब अच्छी खासी बड़ी फैमिली से बिलोंग करने वाले इंडिविजुअल हैं, चाहे वो यूथ हो चाहे वुमेन हो, उनको तो आप अच्छे से ले लेते हो। हाँ ये बात ठीक है कि जो एम्प्लॉयर है, one second one second one second, हाँ तो एम्प्लॉयर है वो तो देखो इस तरीके की डिमांड रखेगा कि भाई हमें ऐसा रिक्वायरमेंट है, और उन रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए जो प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड के लोग हैं वो फुलफिल मतलब अपनी रिक्वायरमेंट या फिर अपनी एलिजिबिलिटी शो कर देते हैं। तो इन गैप्स को हम कैसे करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कॉलेज के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन, एजुकेशन का बैकग्राउंड क्या रहा है, राइट। और दूसरा आप जेंडर बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो, या फिर आपकी कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हो, प्रिविलेज्ड फैमिली से हो या फिर कोई अभी अब ग्रोइंग फैमिली है कोई, उससे बिलोंग करते हो। तो ये जो गैप है ना, जिसमें प्रिविलेज्ड सेक्शन को आप ज़्यादा एंटरटेन कर रहे हो जॉब देने में या फिर उनको लीडरशिप स्किल लीडरशिप की पोजीशन में देने में, और दूसरी तरफ आप उनको आ, मतलब जो लेस प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड से जो लोग आ रहे हैं उनको डिस्करेज कर रहे हो। तो इसके लिए देखो कॉर्पोरेट्स को, गवर्नमेंट को, लीडिंग पोजीशन में जो इंडिविजुअल्स हैं उनको साथ में आकर के इक्वल अपॉर्चुनिटी के लिए प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करने होंगे। और इसके लिए क्या किया जाए, इसका मतलब कोई चैरिटी नहीं है, चैरिटी करने की ज़रूरत नहीं है। आप इमेंस वैल्यू के लिए ऐसे ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश करो जहां पर आप वुमेन को प्रोफिशिएंसी दे सको, मतलब ये कि उनको एक डायरेक्शन मिल जाए कि हाँ आपके अंदर जो कुछ भी आपकी क्वालिटीज़ हैं उनको आप यूटिलाइज कर सकते हो बड़े लेवल के ऊपर, और उसके लिए आप उनको नॉन टेक्निकल मैनर में स्किल दे सकते हो, सॉफ्ट स्किल उनकी इंप्रूव कर सकते हो। तो ये विन विन सिचुएशन है वुमेन के लिए भी जो जॉब लेना चाहती हैं, और एम्प्लॉयर के लिए भी जिनको क्वालिटी एम्प्लॉय मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन बताई जा रही है, ठीक है। साथ में वुमेन की पोजीशन और पावर अगर उनके हाथ में आती है तो ऑटोमेटिकली एम्पावरमेंट तो होता ही है। उनकी स्ट्रेंथ को हम इंक्रीज़ करने की यहाँ पर बात कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो मेंस की तरह काम करें, नहीं नहीं, वो खुद की अपनी एक आइडेंटिटी क्रिएट करें, ठीक है। जैसे कि बिजनेसमैन नहीं, बिजनेस वुमेन। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है understanding Taliban two point O. Article को लिखा है एम के भद्र कुमार के द्वारा। ये देखो डिप्लोमेट रह चुके हैं, एक्सपर्ट हैं अफगानिस्तान पाकिस्तान का जो मेन सेक्शन है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में, वहाँ पर। तो इनका ये कहना है कि रिजीम चेंज हो रहा है और ये होता रहता है, और लेटेस्ट अभी देख सकते हो अफगानिस्तान में हुआ है, ठीक है। नाइनटीन नाइंटी टू में मुजाहिदीन ने टेक ओवर किया था, नाइनटीन नाइंटी सिक्स में फिर वो तालिबान के तौर पे टेक ओवर कर चुके थे। तो ये चीज़ कोई पिछले दशक, पिछले दो दशकों में कोई पहली बार नहीं है, ये तीसरी बार है, जिसमें एक तो म्यांमार में आपको पता है मिलिट्री रिजीम, एक थाईलैंड में आपको पता है, वहाँ पर आपको पता ही टू थाउजेंड थर्टीन के लगभग, टू थाउजेंड फोर्टीन थर्टीन के लगभग वहाँ पर भी मिलिट्री थाईलैंड की में भी आ गया था, और अब ये तालिबान का रूल आ गया है। तो यहाँ पर हमारे इंडियंस ने जो किया है ना, वो बड़ी जल्दबाजी का काम किया है। एक तो ये बताना चाह रहे हैं सीधा कि आप मानो कि ऐसी सिचुएशन परसीव की है लाइक देजावू, कि अभी प्रेजेंट सिचुएशन को ऐसे मान लिया कि जैसे कि पहले हमने एक्सपीरियंस किया एग्जैक्टली वो कि वो चीज़ रिपीट होगी। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप थोड़ा समझो तो सही कि पिछली बार तालिबान का क्या अप्रोच था और अब की बार तालिबान का क्या अप्रोच है। छोटी छोटी माइक्रो लेवल की चीज़ें यहाँ पर समझा रहे हैं, और तीन तो पर्टिकुलर चीज़ें हैं। उसमें सबसे पहली चीज़ देखो कि प्रीवियस ओकेजन में अफगानिस्तान में जो स्टेट स्ट्रक्चर था, ठीक है, वो बहुत ही बिखरा हुआ था। तो मतलब वहाँ पर तालिबान के अंदर भी, तालिबान जो था वो इतना ज़्यादा एक्सेप्टेड नहीं था, पहली चीज़ तो। दूसरी चीज़, वहाँ पर जो सरकार का जो दबदबा था या फिर जो एक आइडिया था लिबरल डेमोक्रेटिक आइडियाज़ का, वो इतना ज़्यादा प्रेवलेंट नहीं था। पर अब की बार क्या है, अफगानिस्तान लार्जली इंटैक्ट है, बिखरा हुआ नहीं है। तालिबान का आप देखो कि अभी रिसेंट जो ड्रामेटिक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने, नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते फिर वो उड़ाते लोगों को सीधा, ठीक है, बोला प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने और ग्रांड सेटिंग आराम से वहां पर जो प्रेस के इंडिविजुअल्स वो बैठे हैं और उन्होंने अपनी बात कही, तो उनके बैकग्राउंड में जो दिख रहा था ना, वो देखने वाली बात थी कि अभी भी जो झूमर थी, कैंडल लाइट्स क्या होती हैं आपको पता है ना, छतों से लटकती हुई झूमर, अरे भाई डेकोरेशन था वो। अगर तालिबान वन पॉइंट ओ की तरह होता तो सबसे पहले तो ये डेकोरेटिव चीज़ों को तोड़ता। ये समझो आप, अड़तालीस घंटे से ज़्यादा का टाइम हो चुका था उनको काबुल में एंटर हुए और उसके बावजूद भी उन्होंने प्रॉपर्टीज़ को डैमेज नहीं किया। सबसे पहला सिग्नल। दूसरा सिग्नल कि रिजीम चेंज हो गया, उसके बावजूद भी वो कोई जल्दबाजी नहीं दिखा रहे हैं, बहुत ही शांति से, सेडेटली, सेडेटली का मतलब होता है बड़ा कामफुल मैनर में वो काम कर रहे हैं और एक ट्रांजिशनल गवर्नमेंट की डिमांड कर रहे हैं कि हम एक ऐसी छः महीने के लिए सरकार बनाएंगे जिससे कि बहुत ही ज़्यादा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाया जा सके अफगानिस्तान में। तो एक विक्टर जो विजेता है यहाँ पर अफगानिस्तान, वो परसुएशन की तरफ जा रहा है, ना कि कॉर्जन की तरफ। दूसरा सिग्नल। तीसरा, प्रीवियस दो ओकेजन्स की अगर बात करें, जब जब भी अगर यहाँ पर देखे जाएं अफगानिस्तान के अंदर, जब एक तो यू एस एस आर का विड्रॉवल हो गया और दूसरा फिर तालिबान को ख़त्म करने की अगर बात, तालिबान का जो रिजीम आया वो, तो बोला उस टाइम पर जो इंटरनेशनल कम्युनिटी थी वो इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं थी। पर अब की बार आप देख सकते हो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी एक मिडवाइफिंग का काम कर रही है। मिडवाइफिंग का मतलब कि कैसे भी करके अफगानिस्तान में क्राइसिस ना हो, सिविल वॉर ना शुरू हो जाए। तो इस और इसी चीज़ को कंटिन्यू करना चाहता है विक्टर तालिबान कि वर्ल्ड कम्युनिटी के साथ में असिस्टेंस भी ले, नेशनल रिकॉन्सिलिएशन हो, जिसमें आप देखो वहां पर अशरफ गनी तो भागे हैं ना, उसके अलावा जो हामिद करजई है, अब्दुल्ला अब्दुल्ला है, या दूसरे जो पॉलिटिकल लीडर्स है ना, उनके साथ में एंगेजमेंट तालिबान की कंटिन्यू है। That means एक जो सिचुएशन है वो डोमेस्टिकली भी काम है, इंटैक्ट है, कनेक्टेड है, और दूसरी तरफ जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में यू एस और चाइना एक दूसरे को बिल्कुल टांग खिंचाई करने में लगे हैं, उनके बीच में बात हो रही है। कल जैसे मैंने वर्ल्ड पेज पे हमने एक न्यूज़ देखी थी जिसमें क्या था कि यू एस और चाइना के बीच में अब बातचीत हो रही है, दोनों के फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स के बीच में बातचीत हुई और चाइना ने यह कहा कि यू एस जो है वो उइगुर्स को बैन कर दे, तो ऐस नहीं तो क्या होगा, उइगुर्स के चलते तालिबान भड़केगा और तालिबान भड़क गया तो अफगानिस्तान में शांति नहीं आएगी। तो देखो जो नया कोल्ड वॉर कंडीशन सिचुएशन बनी थी, बोलो उसमें भी कंस्ट्रक्टिव मैनर में काम करती हुई दिखाई दे रही है वर्ल्ड की पावर्स। तो ये सिचुएशन जब आपको समझ में आ गई तो क्या इंडिया ने एम्बेसी अपनी बंद करके कोई जल्दबाजी नहीं दिखाई? एक तो ये पॉइंट है, जल्दबाजी दिखा दी इनके हिसाब से। दूसरा ये कि अफगानिस्तान में सरकार अब बन रही है और सरकार के अंदर वो कोशिश कर रहे हैं कि हम कोई भी कोलैबोरेटिव मैनर में काम करें। तो आप केवल पाकिस्तान के लेंस से ही क्यों देख रहे हो तालिबान को? तालिबान अगर वहां पर प्रॉपर मैनर में सरकार बना भी लेती लेता है तो इंडिया को फिर एंगेजमेंट की कोशिश तो इंडिया तो करेगा, करनी पड़ेगी आपको, अगर तालिबान शांति से रहना चाहे। क्योंकि तालिबान भी है ना, वो गलती नहीं करेगा या फिर ये नहीं चाहेगा कि अब फिर से उसको उखाड़ के फेंक दिया जाए किसी दूसरे कंट्री के इंटरवेंशन के चलते, जैसे कि यू एस ए ने किया था। तो इकोनॉमिक कोऑपरेशन चाहेगा विक्टर जो है, तालिबान जो है वो इकोनॉमिक कोऑपरेशन चाहेगा, रीजनल कोएग्जिस्टेंस को इंश्योर करेगा। तो यहाँ पर तो इंडिया ने तो जीरो सम वाला गेम समझ लिया कि जी पाकिस्तान की बैकिंग की वजह से तालिबान का इंस्टॉलेशन हो गया तो ये मानो कि इंडिया की हार हो गई। ऐसा कुछ नहीं है। वहां पर आप जाकर के सिचुएशन को एक बार परसीव करो, समझो कि जो ट्रेडिशन है, जो कल्चर है, वहां पर इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है उसका बहुत असर है। आप उस चीज़ को कैसे इग्नोर कर रहे हो? इस चीज़ के लिए देखो, पी, पी, जब हमारे प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव जी हुआ करते थे ना, तो उन्होंने बिल्कुल भी एक परसेंट भी डाउट नहीं रखा था अपने मन में, और मुजाहिदीन ग्रुप के साथ में अपनी बातचीत शुरू कर दी थी, जिसको बोला गया था पेशावर सेवन। ये नाम लिख लो आप, पेशावर सेवन। तालिबान के जो लीडर्स थे मुजाहिदीन, उनके साथ में एंगेजमेंट अपनी रही। तो जो एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ हमें वहाँ पर अख्तियार करने की ज़रूरत थी, उस चीज़ को हम कैसे छोड़ सकते हैं?
अफगानिस्तान की सोसाइटी, हाँ ये बात ठीक है कि डर है उनमें, ठीक है, पर पकड़ तो है ना इंडिया की वहाँ पर, ठीक है। स्टूडेंट्स हैं वो इंडिया में मैसेज लिख रहे हैं, इंडिया में अपने कॉलेज के जो टीचर्स हैं, फैकल्टीज हैं, उनको लिख रहे हैं कि भाई हमें यहाँ से निकालो, हमारी एजुकेशन कंटिन्यू करनी है हमें। तो इंडिया की तरफ अच्छी खासी नज़रों से देखा जा रहा है और तालिबान वहाँ के लोगों को सीधा भी मार नहीं रहा है। हाँ ये बात ठीक है कि अभी कुछ ग्राउंड रिपोर्ट्स ऐसी आ रही है जिनके चलते वहाँ पर तालिबान के कुछ वायलेंट आउटब्रेक्स देखने को मिल रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा आप देखो कि इंडिया ने अभी जो तालिबान के रूल को रिफ्यूज़ किया है, तो उसमें आप देखो ना एक बार वेस्टर्न वर्ल्ड को भी थोड़ा समझने की कोशिश करो। एक तो आपने अमेरिका ने जो किया एग्जैक्टली अमेरिका करेगा क्या उसी चीज़ को आप फॉलो करोगे, ये चीज़ अपने आप में डाउटफुल हो जाती है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की भी तो पॉलिटिकल इकोनॉमी की सिचुएशन देखो ना, पाकिस्तान भी क्या चाहेगा कि रीजनल इंस्टेबिलिटी हो, पाकिस्तान क्या अनस्टेबल करना चाहेगा, क्योंकि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में ऑलरेडी एंटर्ड है, तो पाकिस्तान भी वहाँ पर थोड़ी शांति चाहेगा। और अफगानिस्तान की जो नई रिजीम आएगी वो भी ये चाहेगा कि हम प्रोग्रेस करें। नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पे तालिबान जो था उसके टाइम से लेकर अब तक बहुत ज़्यादा गैप है। तालिबान अब चाहता है कि इंटरनेशनल रिकग्निशन मिले उसको, इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको कोऑपरेट करे जिससे कि वो आगे बढ़े। देखो पहले की बात थी जब फर्स्ट तालिबान आया था नाइनटीन नाइंटी सिक्स में, तो सऊदी अरब और यू ए ई ने बहुत जल्दी रिकग्निशन दे दिया था, पर रिजल्ट क्या रहा था आपको पता ही है। उसके पीछे वजह क्या थी मेन, तो यू ए ई और सऊदी अरब ने, क्योंकि ये सुन्नी डोमिनेटेड कम्युनिटी है और आपको पता है अफगानिस्तान की बहुत बड़ी बॉर्डर शेयर होती है ईरान के साथ में, ईरान है एक शिया डोमिनेटेड कम्युनिटी है और सऊदी अरब ईरान और इनकी दोनों की रीजनल राइवलरी चलती है। तो ईरान को सप्रेस करने के लिए अफगानिस्तान में तालिबान रूल को लेजिटिमेसी प्रोवाइड की थी सऊदी अरब और यू ए ई ने। तो ऐसी सिचुएशन अभी नहीं बनी हुई है, अभी सऊदी अरब और यू ए ई की तरफ से कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया है। तो हमें तालिबान को एक बार समझने की ज़रूरत है, जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, उस टाइम पर तो क्या हुआ था कि ग्यारह ईरानियन डिप्लोमेट्स की डेथ भी करवा दी गई थी, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही है। उसके चलते बोला इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर तालिबान का था, वो सारी चीज़ें थी। मेन क्या था, शिया सुन्नी कम्युनिटी का जो इशू था वो। पाकिस्तान की प्रायोरिटीज़ को भी एक बार समझो भाई, पाकिस्तान क्या चाहेगा कि अफगानिस्तान की इंस्टेबिलिटी, तो अफगानिस्तान में अगर इंस्टेबिलिटी होती है ना तो इसका असर सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को झेलना पड़ेगा। तो ये कुछ प्लस पॉइंट्स हैं, एग्जैक्टली हम बोल नहीं सकते कि ऐसा होगा, पर हाँ हमारे पास में कुछ नेगेटिव पॉइंट्स तो बहुत सारे कलेक्ट हो गए थे प्रीवियस आर्टिकल से, है कि नहीं। तो अभी थोड़े से प्लस पॉइंट्स हैं कि हम तालिबान को बिल्कुल नेगेटिवली ना देखें। इसके अलावा आप देखो कि नॉर्दर्न अलायंस, जिसमें वहाँ के अलग अलग कम्युनिटी के जो लोग थे, हज़ारा कम्युनिटी के लोग हो गए, वहाँ के पश्तून हो गए, ठीक है, या ताजिक हो गए, उज्बेक हो गए, तो उन्होंने मिलकर के तालिबान का जो फर्स्ट रिजीम था उसको तो रोकने की पूरी कोशिश की थी। और उसी लीड नॉर्दर्न अलायंस में से एक लीडर निकल के आता है जिसका नाम है अशरफ गनी। पर वो अशरफ गनी क्या हुआ, भाग गया, फ्ली कर गया अपनी जान बचा करके। एक तो उसकी वजह से, और दूसरा करप्ट रिजीम रहा था अशरफ गनी का, तो उसकी वजह से क्या हो गया, नॉर्दर्न अलायंस भी अब तो रेलेवेंट नहीं रहा, जिसके चलते अब इंडिया थोड़ा बहुत अपना अगर पकड़ भी बनाना चाहे। देखो हामिद करजई, अब्दुल्ला अब्दुल्ला और गुलबुद्दीन हकमत्यार, ये अभी दोहा राउंड ऑफ टॉक्स जो हो रही हैं अफगानिस्तान के लिए पीस प्रोसेस के लिए, उनमें एंगेजमेंट ला रहे हैं। तो ऐसे में आप देखो ना स्कोप कितना खुल रहा है, और वॉशिंगटन और मॉस्को दोनों भी इसी चीज़ के लिए काम कर रहे हैं कि कैसे भी करके वहाँ पर सेटलमेंट हो जाए। ओके, तो ये जो पैरानोइया बना हुआ है ना, ये जो एक अनजस्ट मिसट्रस्ट ऑफ तालिबान, कि डर लग रहा है कि तालिबान गड़बड़ करेगा, तो उस चीज़ को करेक्ट करो। ये अनवारंटेड है, आपके दिलों में जो दिमाग में जो डर बैठा हुआ है। हमें अफगानिस्तान को तालिबान, मतलब अफगानिस्तान में जो तालिबान का रूल आ रहा है वो एक्सक्लूसिव नहीं है। अब की बार वहाँ पर नेशनलिस्टिक अप्रोच के साथ में आ रहा है। वो बात ठीक है कि वहाँ पर वो इस्लामिक रिजीम, शरीयत लॉ इंप्लीमेंट करने की बात कर रहा है तालिबान, पर इसका मतलब ये नहीं है कि तालिबान वहाँ पर अपने स्टेट को बर्बाद करने के लिए आ रहा है। ठीक है, तो तालिबान की अफगाननेस को हमें समझने की ज़रूरत है, एक रोबस्ट सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस लाने की ज़रूरत है कि तालिबान जो है इंडिपेंडेंटली काम करना चाहता है, अपनी एक ऑटोनॉमी के साथ में काम करना चाहता है कि जी वहाँ पर पाकिस्तान कहे वही तालिबान करे, ऐसा मुश्किल लग रहा है अब की बार। तो इसके लिए हमें ये समझने की ज़रूरत है कि तालिबान है ना, वो इंडिया के साथ में भी अच्छे रिलेशन रखने की कोशिश करेगा। ठीक है, जिस तरीके का अभी सिनेरियो समझ में आ रहा है। ओके, तो ये बताना चाह रहे हैं राइटर, और इनका जो डेजिग्नेशन है वो आप समझ सकते हो यहाँ पर। ठीक है, बाकी आर बी आई का तो मुद्दा जो था उसमें तो देखो एक ही बात है कि स्टेट ऑफ इकोनॉमी रिपोर्ट में ये बताया कि जी अभी इकोनॉमी है वो रिकवर कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो और सेकंड वेव जो थी वो निकल चुकी है, तो प्रॉब्लम थी वो पीछे है हमारे, मतलब निकल चुकी है। तो एडिटर है वो एक चीज़ कह रहे हैं कि एक तो आप जल्दबाजी मत करो, दूसरा इकोनॉमी की प्रोग्रेस में अभी तक भी हर्डल्स के चांसेस इसलिए हैं क्योंकि अभी भी वैक्सीनेशन बहुत कम हुआ है, दूसरा इन्फ्लेशन को आप अंडर एस्टिमेट मत करो। ठीक है, क्योंकि आर बी आई को जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा plus minus four plus minus two percent का जो टारगेट दिया हुआ है ना, उसको अभी थोड़ा सा कंट्रोल में आते हुए देखा जा रहा है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हमने बहुत हद तक इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर लिया, क्योंकि छः परसेंट मैक्सिमम हो गई inflation four plus minus two के हिसाब से छः परसेंट मैक्सिमम, अब अभी चल रही है फाइव पॉइंट फाइव समथिंग के लगभग, तो बोला अभी तक भी ज़्यादा कोई कंट्रोल में नहीं है इन्फ्लेशन। तो इन्फ्लेशन को अंडर एस्टिमेट मत करो, क्योंकि आर बी आई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने जो अपनी अकोमोडेटिव स्टांस है, जो रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, उसको रिड्यूस करने की बात नहीं की है, मतलब ज़्यादा बढ़ाने की बात नहीं की है, जैसे कि जैसे बनाए हुए हैं, क्योंकि ग्रोथ मेन टारगेट रखा हुआ आर बी आई ने, तो ग्रोथ रखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर इन्फ्लेशन को इग्नोर मत करो, ये बात बोली जा रही है एडिटर से, एडिटर के द्वारा। ठीक है, तो डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for watching this video. बाकी लिंक आप देख सकते हो कौन कौन से आर्टिकल का कैसे हम लिंक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Thank you.